हेलो एवरीवन, आज का वीडियो आप सबकी रिक्वेस्ट के ऊपर है कि हाथों का कालापन, हाथों की Wrinkles को किस तरह से दूर किया जाए, डल ड्राई स्किन को किस तरह से दूर किया जाए। तो तीन स्टेप जो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। सिक्स मंथ इस रेमेडी को बनाकर आप स्टोर कर सकते हैं, हाथों के ऊपर ही नहीं पूरे बॉडी के ऊपर यूज़ करके अमेजिंग रिजल्ट पा सकते हैं। शुरू करते हैं आज के वीडियो को। सबसे पहले स्क्रब बनाना है जिसको सिक्स मंथ के लिए आप स्टोर करके रख सकते हैं। दो चम्मच कॉफ़ी पाउडर के ले लीजिए, दो चम्मच ही आप ले लीजिए चावल के आटे के। दोनों में एंटीऑक्सीडेंट्स प्रॉपर्टीज होती है जो कि स्किन को गोरा और Wrinkles को दूर करने का हेल्प करती है। फिर आपको चार चम्मच लेने हैं शुगर के। शुगर में होता है गैलाकोलिक एसिड जो कि स्किन को पॉलिशिंग का काम करता है। ये स्क्रब बहुत ही अमेजिंग है। हफ्ते में दो बार फुल बॉडी के ऊपर यूज़ करने से अंडर आर्म्स का कालापन, प्राइवेट पार्ट्स का कालापन बिल्कुल दूर हो जाता है, स्किन के ऊपर ग्लो आता है। इसको करने के बाद आप खुद ब खुद देखोगे आपको कोई भी मॉइस्चराइज़र की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इतनी ज़्यादा स्किन हाइड्रेट और ग्लोइंग होने लगती है। इसके बाद आपको इसमें ऐड करना है दो चम्मच बेकिंग सोडा का। बेकिंग सोडा बहुत ही अमेजिंग चीज़ है जो कि स्किन को नेचुरली एक्सफोलिएट करता है, जिसके कारण डेड स्किन निकलती है, स्किन के ऊपर ग्लो आता है, Wrinkles दूर होते हैं। सारी चीज़ों को मिक्स कर लेना है। मिक्स मिक्स करने के बाद इसमें चार चम्मच मैंने ऐड किए हैं एक्स्ट्रा वर्जिन कोकोनट ऑयल के। आप नॉर्मल वाला कोकोनट ऑयल भी ले सकते हैं। अच्छी तरह से मिक्स कीजिए। इसको आप हफ्ते में दो बार पूरी बॉडी के ऊपर यूज़ करके देखिएगा, आपके पूरी बॉडी का कालापन निकल जाएगा, Wrinkles खत्म हो जाएगी, स्किन के ऊपर ग्लो आएगा। हाथों के ऊपर आप इसको हफ्ते में चार बार यूज़ कीजिए, क्योंकि हाथों की हमारी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई, डल, डैमेज हो जाती है, क्योंकि हम बहुत ज़्यादा, अगर आप हाउस वाइफ हो तो बहुत ज़्यादा हम घर का काम करते हैं, जिसके कारण हमारे हाथ के डैमेज हो जाते हैं, Wrinkles आना स्टार्ट हो जाते हैं। तो ये Wrinkles के लिए भी बहुत ज़्यादा अच्छा है, इसलिए वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। यूज़ किस तरह से करना है, सबसे पहले जहाँ पे आपको इसको यूज़ करना है स्किन को वेट कर लीजिए, दो मिनट इसको लेकर दो मिनट मसाज कीजिए। अगर आप पूरी बॉडी के ऊपर यूज़ कर रहे हैं तो सोप का आपको उस दिन यूज़ नहीं करना है। लाइव दोस्तों यहाँ पे मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, इतनी ज़्यादा स्किन आपकी सॉफ्ट, इतनी ज़्यादा क्लियर हो जाएगी कि आपको इसके बाद जो है ना क्रीम की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप इसके दीवाने हो जाएंगे। ट्राई करके देख लीजिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अभी मैं आपको एक क्रीम बनाना बताऊंगी जिसको बनाकर डे और नाइट में आप यूज़ कर सकते हैं, सिक्स मंथ के लिए स्टोर कर सकते हैं। इससे आप एक ऐसा ट्रीटमेंट कर सकते हैं हफ्ते में दो बार, जिससे हाथों की Wrinkles आपकी हमेशा के लिए चली जाएंगी। इसके लिए सबसे पहले चार छोटे चम्मच आपको लेने हैं वैसलीन के। वैसलीन बहुत ही अमेजिंग चीज़ है स्किन की Wrinkles को दूर करने के लिए। फिर आप इसमें दो छोटे चम्मच ऐड करेंगे एक्स्ट्रा वर्जिन कोकोनट ऑयल के। फिर आपको इसमें ऐड करना है एक छोटा चम्मच आपको इसमें ऐड करना है बेकिंग सोडे का। तो ये सारी ही चीज़ें बहुत ही अमेजिंग काम करती है अगर आप इसको अच्छी तरह से मिक्स करते हो। जो मार्केट में आप हज़ारों रुपए की क्रीम का यूज़ करते हैं उससे तो ये बहुत ही अमेजिंग काम करती है, अच्छा वाला रिजल्ट देती है। इसको किसी कंटेनर में भर के रख लीजिए। इसको आप सिक्स मंथ के लिए बिना फ्रिज के स्टोर कर सकते हैं।
इसको आप डे और नाइट अपने हाथों के ऊपर यूज़ कर सकते हैं। बट अगर आपके हाथों के ऊपर बहुत ज़्यादा Wrinkles है तो इसको किस तरह से आपको यूज़ करना है, हफ्ते में दो बार। सबसे पहले अपने हाथों के ऊपर इसको लगाकर दो मिनट मसाज कर लीजिए अच्छी तरह से। फिर आपको क्या करना है, अच्छी तरह इस क्रीम को लेकर पूरे हाथों के ऊपर अच्छी तरह से लगाना है, एक अच्छा सा जिस तरह से हम पैक लगाते हैं। फिर क्लिंग रैप की हेल्प से अच्छी तरह से इसको रैप कर लेना है। अगर आप चाहो पूरी रात के लिए इसी तरह से छोड़ सकते हैं, नहीं तो इसको पाँच से दस मिनट इसी तरह से छोड़ना है। इसके बाद अपने हाथों को वॉश नहीं करना है, तो क्रीम खुद ब खुद अपनी आपकी स्किन में पेनिट्रेट हो जाएगी। इसी तरह से सो जाना है। हफ्ते में दो बार इस तरह ट्रीटमेंट करने से ना आपकी हाथों की Wrinkles खत्म हो जाएगी।
दोस्तों अभी मैं आपको एक SkinwhiteningCream बनाना बताऊंगी जिसको ना केवल पूरी बॉडी के ऊपर बल्कि फेस के ऊपर भी यूज़ कर सकते हैं। अगर स्प्रे बॉटल में इसको आप डाल लोगे, नहाने के बाद आपको कोई भी सीरम का यूज़ नहीं करना है, इस वाटर बेस्ड सीरम का यूज़ कीजिए। बहुत ही जल्दी स्किन में पेनिट्रेट हो जाएगा, स्किन को ग्लोइंग करेगा, स्किन के ऊपर वाइटनिंग का इफेक्ट आएगा, Wrinkles दूर होंगे। इसको अपने नहाने के बाद फेस के ऊपर भी यूज़ कर सकते हैं। हंड्रेड परसेंट नेचुरल है दोस्तों। इसके लिए सबसे पहले चार ड्रॉप्स मैंने ली है लेमन एसेंशियल ऑयल की, क्योंकि विटामिन सी स्किन के लिए ही नहीं बल्कि फेस के लिए भी बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप इसमें लेमन ड्रॉप जो ऐड कर सकते हैं, फ्रेश लेमन की तीन से चार ड्रॉप ऐड कीजिए। फिर इसमें मैंने वन टीस्पून ऐड किया था ग्लिसरीन का, वन टीस्पून ऐड किया है आलमंड ऑयल का। आलमंड ऑयल नहीं है तो विटामिन ई का ऑयल ऐड कीजिए दोस्तों। फिर यहाँ पे ये मेरे पास हंड्रेड एम एल की बॉटल है, बाकी बॉटल मैं इसमें ऐड कर दूंगी रोज़ वाटर का। रोज़ वाटर आपकी स्किन के पीएच बैलेंस को मेंटेन करता है। ये जो गोली है इस सीरम का पूरी गेम को चेंज कर देगी, इतनी इफेक्टिव गोली है। इसको बताने से पहले वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिएगा दोस्तों, कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा अपना फीडबैक। ये जो गोली है ये है कैम्फर की गोली, यानी कि कपूर की एक गोली को इसको मिक्स कीजिए, अच्छी तरह से शेक कीजिएगा, ये आपका सीरम बन गया। इसको डे और नाइट में जब चाहे इसको यूज़ कीजिए।